अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, welcome to Oxford Grammar School Phillaur campus online lectures. प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope all will be fine. Open your Islam book. आज बच्चों हम जो सबक स्टार्ट करेंगे वो क्या है? इस्लाम में मेल जोल। सफ़ा नंबर उनतालीस। आज सबक का जो उन्वान है वो है इस्लाम में मेल जोल है, यानी इस्लाम हमें एक दूसरे से मिलना कैसे बताता है वो आज हम इस लेसन के बारे में पढ़ेंगे। आपको पता है कि इस्लाम हमें बहुत सी अच्छी अच्छी बातें बताता है और ये अब लास्ट जो हमारा जो सबक है वो इस बुक का इस्लाम में मेल जोल है, ये भी हमें बहुत ही अच्छी बात है जो हमें हमारे इस्लाम ने बताई है। और इससे को करने से क्या होता है, हमारे आपस में नेकियां भी बढ़ती हैं। जब हम एक दूसरे को सलाम बोलते हैं तो फ़रिश्ते हम हमारी नेकियां बढ़ा देते हैं। और यहाँ से अब हम स्टार्ट करेंगे, हम एक दूसरे से किस तरह मिलते हैं, ज़ुबानी याद करवाइए। नंबर वन पे है, जब हम अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से मिलते हैं तो हम कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। इसका मतलब ये है कि तुम पर सलामती हो। जवाब में सुनने वाला कहता है वालेकुम अस्सलाम। इसका मतलब ये है कि तुम पर भी सलामती हो। नंबर दो पे है, हम एक दूसरे से सीधा हाथ मिलाकर ये दिखाते हैं कि हम अच्छे दोस्त हैं। नंबर तीन, हमें सीधा हाथ मिलाना चाहिए। नंबर चार, हाथ मिलाते वक्त मुस्कुराइए ताकि ये मालूम हो सके कि आपकी आपको मुलाकात से खुशी हुई। इस्लाम में दोस्ती और मिलने जुलने के यही तरीके बताए गए हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दूसरे को तोहफ़े दिया करो, इस तरह आपस में मोहब्बत बढ़ती है। लेकिन तोहफ़ा लेकर यूं ही नहीं रख लेना चाहिए, बल्कि तोहफ़ा देने वाले का शुक्रिया भी अदा करना चाहिए। इस तरह अगर कोई आपका काम करे या किसी काम में आपकी मदद करे तो इसका भी शुक्रिया अदा करना चाहिए। इसी तरह हमारे घर में कुछ लोग हमसे बड़े और कुछ लोग हमसे छोटे होते हैं। इस्लाम हमें बड़ों की इज़्ज़त और ख़िदमत करना सिखाता है। इसी तरह छोटे बच्चे भी हमसे मदद चाहते हैं, इसलिए उनसे प्यार मोहब्बत से पेश आइए। हमें याद रखना चाहिए कि छोटे बहन भाइयों से लड़ना और उन्हें मारना इस्लाम में मना है। हमारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो बड़ों की इज़्ज़त ना करे, छोटों पर रहम और प्यार ना करे, वो हम में से नहीं है। बच्चों, आपने इसी तरह पूरे लेसन की क्या है, आपने इसको पढ़ना है और फिर आपने जो मुश्किल अल्फाज हैं उनको अंडरलाइन करना है और इसकी इमला भी याद करनी है और इसके जोड़ तोड़ भी करने हैं। जैसे रिश्तादारों, रे शीन ते है रिश्ता, दाल अलिफ रे वा नून गुन्ना रिश्तादारों, अलिफ लाम सीन सीन लाम अलिफ मीम अस्सलामु, ऐन लाम ये काफ मीम अस्सलामु अलैकुम।
मीम तोए लाम बे मतलब। सीन लाम अलिफ मीम ते छुटिए सलामती। मीम सीन काफ रे अलिफ हमज़ा ये बढ़िए मुस्कुराइए। तोए रे ये काफ बढ़िए तरीके। मीम ज़ेर लाम नून छुटिए मिलने। जीम पेश लाम नून बढ़िए जुलने। मिलने जुलने। मीम लाम अलिफ काफ अलिफ ते मुलाकात। ते हे फे बढ़िए तोहफ़े। मीम हे हे बे ते मोहब्बत। बे ड़े हे की बनी हे ते छुटिए बढ़ती। मोहब्बत बढ़ती। ये वाव नून हे शे छुटिए यूँ ही। शीन काफ रे ये है शुक्रिया। चे अलिफ हे ये बढ़िए चाहिए। काफ छे की बनी कुछ। बेड़े बढ़िए बड़े। छे की बन छे वाउटे बढ़िए छोटे। ऐन ज़े ज़े ते इज़्ज़त। खे दाल मीम ते खिदमत। सीन काफ की बनी काफ अलिफ ते अलिफ सिखाता। पे ये शीन पेश। अली मद्दा हमज़ा ये बढ़िए आइए। रे सीन वाव लाम रसूल। मीम नून ऐन है मना। बे ही की बनी बे अलिफ हमज़ा ये वाव नून गुन्ना भाइयों। बे डे वाव नून गुन्ना बड़ों। छे की बनी छे वाव टे वाव नून गुन्ना छोटों। इसी तरह बच्चों आपने इसके जोड़ तोड़ करके इसको सबक को याद अच्छे से करना और इसकी इमला की भी आपने प्रैक्टिस करनी। अब हम इसकी मशक जो है वो हल करेंगे। यहाँ पे है कुछ सवाल दिए गए, इसके हमने ज़ुबानी जवाब देने हैं। सवाल नंबर वन है, जब एक मुसलमान किसी दूसरे मुसलमान से मिलता है तो क्या कहता है? अस्सलामु अलैकुम। और सवाल नंबर दो है दो है, अस्सलाम वालेकुम के क्या माना है? तुम पर सलामती हो। सलाम के जवाब में दूसरा मुसलमान क्या कहता है और इन अल्फाज के क्या माना है? सलाम के जवाब में यानी दूसरा मुसलमान क्या कहता है? वालेकुम अस्सलाम। इसका भी यही मतलब है कि तुम पर भी सलामती हो। अस्सलाम वालेकुम कहने के साथ और क्या क्या करना चाहिए? हाथ भी मिलाना चाहिए। सवाल नंबर दो है, सवालात के दुरुस्त जवाबात तलाश कीजिए। नंबर एक पे है, अस्सलाम वालेकुम का मतलब क्या है? तुम आगे हो, तुम पर सलामती हो, तुम कल आना। इसका क्या मतलब है? तुम पर सलामती हो। वालेकुम अस्सलाम किस बात का जवाब है? अस्सलाम वालेकुम का। तुम्हारा नाम क्या है? तुम कहाँ जा रहे हो? अस्सलाम वालेकुम का। इस्लाम हमें क्या सिखाता है? लड़ाई झगड़ा, झूठ और चोरी, सलामती और अमन, एक दूसरे का मजाक उड़ाना। सलामती और अमन। दर्ज ज़ैल बातों के सामने सही या गलत के निशान लगाइए। नंबर एक पे है, हाथ मिलाना मना है, गलत। हाथ मिलाना सुन्नत है, सही। हाथ मिलाते वक्त मुस्कुराना नहीं चाहिए, गलत। Dear parents, dear students, kindly practice it. Kindly subscribe our channel for more video lectures. Stay at home, stay safe. Allah Hafiz.